नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रकाश बिंद्रा और देख रहे हैं आप सभी मेरा यूट्यूब चैनल CJR study IQ। जो दोस्त मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि जिससे मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन उन तक पहुंचता रहे। आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा, जैसे कि थंबनेल से ही पता चल जा रहा है कि आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं यूपी लेखपाल के बारे में, ठीक है। तो थंबनेल से ही पता चल रहा है कि आज के इस वीडियो में मैं बात कर रहा हूँ यूपी लेखपाल के बारे में, ठीक है। जो SYLLABUS है उसका आपको पता है, हिंदी से 25 क्वेश्चन आते हैं, मैथ्स से 25 क्वेश्चन आते हैं, जीएस से 25 क्वेश्चन आते हैं, ग्रामीण विकास एवं परिवेश से 25 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो मैं आपके SYLLABUS को पूरा SYLLABUS कंप्लीट कराऊंगा, हिंदी भी मैं आपको बताऊंगा, पढ़ाऊंगा और उस तरीके से हिंदी, हिंदी की नोट्स और क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगा जिस तरीके से आप ना यूट्यूब पे पाएंगे ना ऑफलाइन कोचिंगों में पाएंगे, जिस तरीके से मैं आपको नोट्स पढ़ाऊँ, नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा और बताऊंगा आपको। पढ़ाने का मेरा तरीका अलग है, ठीक है दोस्तों। तो मेरे साथ जुड़े रहिए, उम्मीद मत छोड़िएगा, हौसला बनाए रहिएगा, ठीक है। मुझ पर विश्वास करिए, मैं ज़रूर कंप्लीट कराऊंगा। लेकिन इसके पहले मैं आपको कंप्लीट कराने वाला हूं ग्रामीण विकास एवं परिवेश, क्योंकि इस यहाँ से 25 क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। इसका कंटेंट आप ना यूट्यूब पे पाएंगे कहीं पे ना कहीं कुछ। हिंदी मान लीजिए आप पा जाएंगे, मैथ भी पढ़ लेंगे, जीएस भी पढ़ लेंगे, लेकिन ग्रामीण विकास एवं परिवेश आपको हर जगह नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो ग्रामीण विकास यूपी लेखपाल में अगर सफलता पानी है तो ग्रामीण विकास में आपको 25 में से 25 क्वेश्चन सही करने पड़ेंगे और आप आसानी से कर ले जाएंगे अगर मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो। मैं बहुत ही सिंपल तरीके से पूरा का पूरा कोर्स कंप्लीट कराऊंगा यूपी लेखपाल का। और जो ग्रामीण विकास परिवेश का जो SYLLABUS है, ठीक है, सबके पास मैटर नहीं होता है, पूरा का पूरा मेरे पास मैटर है, लिखे मैं आपके लिए मैटर को हैंड से टाइपिंग करके अपने से लिख के तब आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। कॉपी पेस्ट वाला काम नहीं है, जितना ज़रूरत है आपको उतना ही मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि जानते हो विषय वस्तु, ठीक है, विषय वस्तु विषय सामग्री बहुत होती है, लेकिन ज़रूरत है कि उसमें से हमें कितना नहीं पढ़ना और कितना पढ़ना है, ठीक। जब हम जान लेंगे कि कितना हमें नहीं पढ़ना है, कितना हम पढ़ें कि हमारे लिए काम कर जाएगा, ज़्यादा नहीं पढ़ना है, बहुत हाई लेवल एग्जाम नहीं होता है लेखपाल का, कोई आप I S P C S या U P P C S लो, लोअर पी सी एस नहीं दे रहे हैं, तो आपको सिर्फ उतना ही जानना है जितने से आपका काम चल जाए। और आप विश्वास रखिएगा कि मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा करने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं अभी के शुरुआत के लेक्चर में मैं अभी शुरू करूंगा ग्रामीण विकास एवं परिवेश। तो मेरे साथ जुड़िए, अपने दोस्तों को जोड़िए, क्योंकि मैं पूरा का पूरा ग्रामीण विकास एवं परिवेश कंप्लीट कराऊंगा। आप यूट्यूब पे भी सर्च करेंगे, किसी के पास कोई कंटेंट नहीं है, कंटेंट नहीं है, ठीक है, और ना पूरा अनुभव है ना कुछ बता पाएंगे। मेरे पास पूरा का पूरा अनुभव है, मेरे पास नोट्स है और हैंड राइटिंग, ठीक है, नोट्स है, आपको प्रोवाइड भी कराऊंगा और उसी तरीके से मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है, जिससे कि आप एक नोट्स तैयार कर लें अच्छे से। तो चलते हैं सीधे टॉपिक पे, ठीक है।
जैसे मैंने लिखा है उत्तर प्रदेश लोकपाल परीक्षा 2020, ठीक है। मैं भले क्वेश्चन 25 है, लेकिन जो मैं टॉपिक्स में पढ़ा दूंगा ना, वो आपके जीएस के पोर्शन को भी कंप्लीट करेगा। मैं इस टॉपिक में पढ़ाऊंगा आपको ग्रामीण विकास परिवेश भले ही, लेकिन ये 25 क्वेश्चन के साथ साथ ये 15 क्वेश्चन से 20 क्वेश्चन आपके जीएस का भी पोर्शन कंप्लीट कर लिया जाए, क्योंकि ग्रामीण विकास और परिवेश जो SYLLABUS है इसका इस तरीके से है कि आप इसमें इकोनॉमी, पॉलिटी, जियोग्राफी, हिस्ट्री, आप सब इसमें थोड़ा-थोड़ा पार्ट उसका कवर करेंगे, तो जो कि आपको बहुत हेल्प करेगा। और मेरे <clears throat> मैं जिस तरीके से बताऊंगा <clears throat> मुझे पता है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको ज़रूर मिल जाएंगे, ठीक है। 25 क्वेश्चन ये तो आएगा ही आएगा, साथ में जीएस के भी कुछ क्वेश्चन 15 से 20 क्वेश्चन आपको उधर मिलने वाले हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर मैं 40 से 45 क्वेश्चन आपको कवर कराने वाला हूं ग्रामीण विकास एवं परिवेश से, तो मेरे साथ जुड़े रहिए, ठीक है। आज के इस वीडियो में बताऊंगा ग्राम क्या है, ठीक है, ग्राम और गांव किसे कहते हैं, ग्रामीण परिवेश क्या है, राजस्व विभाग एवं राजस्व परिषद क्या है, इसकी स्थापना कब हुई, ठीक है, इसके कार्य क्या है, इनके फंक्शन क्या है, ठीक है, उसके साथ साथ इनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर श्रृंखला भी इसी के साथ कराऊंगा। मैं डेली आपको एक लेक्चर पढ़ाऊंगा, उसके साथ साथ उससे संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं उसको भी आपको कंप्लीट कराता रहूंगा। तो चलते हैं आगे, देखते हैं क्या है इसके। ग्रामीण विकास एवं जब परिवेश की बात करते हैं हम तो सबसे पहले ग्राम आता है, ठीक है। ग्राम प्राचीन काल से ही हमारे इतिहास में संबंधित रहा है, ठीक है। ग्राम शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ किया गया, तो इसके बारे में मैं बता दूं, ग्राम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम ऋग्वेद से ही मिलता है। ऋग्वेद में ग्राम का तेरह बार ग्राम शब्द आया है और उसी में विश्व शब्द 170 बार और जन शब्द 275 बार प्रयोग किया गया है। अब बात करते हैं भारत में। भारत में ग्रामों की संख्या लगभग छः लाख से अधिक है और उसमें सत्तर परसेंट से ज़्यादा लोग ग्रामीण क्षेत्र में निवास करते हैं, ठीक है। ये मेने ना, मेने नाग, मेले नाग, ठीक है, यह एशिया का सबसे क्लीनेस्ट विलेज है, ठीक है। एशिया का सबसे क्लीनेस्ट विलेज अगर पूछा जाए, ये करंट अफेयर से क्वेश्चन है, तो उसे हम बोलेंगे मेले, मेले नाग है, जो कि मेघालय में है, ठीक है। एशिया का, भारत का डिजिटल ग्राम कौन सा है, तो वो है अकोदरा, गुजरात में है, ठीक है। पूर्ण रूप से डिजिटल है, यहाँ पे लेन देन से हर हर चीज क्रियाएं पूर्ण रूप से डिजिटल तरीके से की जाती है यहाँ पे, ठीक है। आगे हम बात करते हैं ग्राम। अब ग्राम किसे कहते हैं इसको समझिए आप।
ठीक, ग्राम जो होते हैं नगरों की तुलना में, ग्राम नगरों की तुलना में एक निश्चित एक निश्चित छोटी भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाली जनसंख्या के निवास स्थान को ग्राम कहते हैं। ठीक है, ग्राम किसे कहते हैं? नगरों की तुलना में, नगरों की तुलना में छोटे भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाली संख्या के निवास स्थान को, ठीक है, निवास स्थान को ग्राम कहते हैं। और यहाँ की विशेषता क्या होती है कि यहाँ की जो बहुसंख्यक जनसंख्या है, निवास करती है, वो प्राथमिक कार्यों में लगी रहती है। कैसे कार्यों में लगी रहती है? प्राथमिक कार्यों में संलग्न रहती है। वो प्राथमिक प्राथमिक कार्य क्या होते हैं? प्राथमिक कार्यों में कृषि आता है, पशुपालन आता है, कीट पालन, बागानी आदि करते हैं। ठीक है, ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोग क्या करते हैं? कृषि कार्य करते हैं, पशुपालन करते हैं, कीट पालन करते हैं और बागवानी करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा ग्राम। ग्राम नगरों की तुलना में एक निश्चित छोटे भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाली जनसंख्या के निवास स्थान को क्या कहते हैं? निवास स्थान को, जनसंख्या के निवास करने वाले स्थान को क्या कहते हैं? ग्राम करते हैं। ठीक है, शहरों के, नगरों के तुलना में एक छोटी भौगोलिक जनसंख्या क्षेत्र को निवास करने वाले स्थान को, ठीक है, ग्राम कहते हैं। और वहाँ की बहुसंख्यक जनसंख्या प्राथमिक कार्यों में लीन रहती है। ठीक है, अब बात करते हैं ग्राम शब्द। ठीक है, ग्राम शब्द का उल्लेख सबसे पहले, ग्राम शब्द का उल्लेख सबसे पहले ऋग्वेद में मिलता है, जैसे कि मैंने ऊपर बता दिया है आपको, जहां पर ग्राम शब्द का प्रयोग तेरह बार हुआ है, जबकि विष शब्द का प्रयोग 170 बार हुआ है और जन शब्द का प्रयोग 275 बार हुआ है। ठीक है, और देखिए ऋग्वेद में, ठीक है, क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि ऋग्वेद में ऐसे कौन से शब्द हैं जिसका प्रयोग एक बार भी नहीं हुआ है। तो ऋग्वेद में राज्य और राष्ट्र यह दोनों संज्ञाएं ऋग्वेद में नहीं प्राप्त हुई है। ठीक है, क्वेश्चन आ जाए ऐसा आ, कौन सी संज्ञाएं हैं जिनका प्रयोग ऋग्वेद में नहीं हुआ है, तो ग्राम, विष, जन, राष्ट्र, तो आप कहेंगे ग्राम, विष और जन का प्रयोग हुआ है, जबकि राष्ट्र या राज्य का प्रयोग नहीं हुआ है। वर्तमान में भारत में छह लाख से अधिक गांव हैं। वर्तमान में भारत में कितने गांव हैं? छह लाख से अधिक गांव हैं तथा सत्तर परसेंट लगभग जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है। ठीक है, जैसे कि मैं ऊपर डाटा शॉर्टकट में आपको लिखा हुआ था, सत्तर परसेंट से जनसंख्या, सत्तर परसेंट से अधिक जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है। एशिया का सबसे स्वच्छ गाँव है मेले नाग, जो कि मेघालय में मेघालय में स्थित है, तथा भारत का पहला डिजिटल गाँव अकोदरा गुजरात में है या करंट अफेयर से है। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि ग्रामीण विकास एवं परिवेश से रिलेटेड करते हैं। हो सकता है आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए, तो क्या करना है आपको, इसको याद करना है, ठीक है। इसी तरीके से आपको नोट्स बनाते चलना है। अब बात करते हैं आगे <clears throat> ग्रामीण समाज, ठीक है। ग्रामीण समाज कैसे बनता है, ठीक है। अब इस उसको समझिए आप, ग्रामीण समाज, ठीक, परिवार के मिलन से, ठीक है। जब परिवार परिवार मिलते हैं तो हल्का, मोहल्ला, टोला या ग्राम बनता है, ठीक है। और यही ग्राम, ठीक, यहाँ में रहने वाले लोगों को क्या कहते हैं, ग्रामीण समाज। और यहाँ के रहने वाले लोग जो रहते हैं वो कृषक समाज के होते हैं, ठीक है। इनकी विशेषता क्या होती है, ठीक है, इनको कैसे इनको अलग किया जा सकता है, इनके आकार की विशेषता, ठीक है, इनके आकार की विशेषता, आर्थिक विशेषता, सांस्कृतिक विशेषता, रहन सहन, खान पीना और कार्य के आधार पर इन्हें बताया बांटा जा सकता है कि ये ग्रामीण क्षेत्र के रहने वाले हैं। अब बात करते हैं कि ये <clears throat> ठीक है, जेसन होल्डर साहब ने, ठीक, परिवार परिवार से मिलकर, जब परिवार जब जब दो परिवार मिलते हैं तो गांव का निर्माण होता है, जब कई गांव मिलते हैं तो एक ब्लॉक का निर्माण होता है, जब कई ब्लॉक मिलते हैं तो एक तहसील का निर्माण होता है, कई तहसीलों को मिलाकर एक जिला बनाया जाता है और कई जिलों को मिलाकर एक मंडल बनाया जाता है और फिर मंडल के बाद राज्य बनता है। कई राज्य मिलकर देश का निर्माण करते हैं, ठीक है। जे हेल्डर ने वर्गीकरण किया है, ठीक, संक्रमणशील या अर्ध स्थायी कृषक समाज और स्थायी कृषक समाज। अर्ध स्थायी कृषक समाज ऐसे कृषक समाज हैं जहां पर कृषि के साथ साथ वो अन्य कार्य भी करते हैं, उनके पास कृषि करने योग्य, ठीक है, भूमि उपलब्ध नहीं होती है, ठीक है, वो दूसरों के खेतों में जाकर काम करते हैं, ठीक है, वो समय समय पर काम करते हैं और स्थायी कृषक होते हैं जो साल भर कृषि कार्य में लगे रहते हैं, ठीक है। तो ये होते हैं, ये संक्रमणशील होते हैं, कभी इस कार्य में कभी मजदूरी करते हैं तो कभी खेती कर लेते हैं। खेती के समय किसी का अधिया अधिये पे खेती लेकर खेती कर लेते हैं और उसके बाद बाकी समय मजदूरी करते हैं या फिर खाली रहते हैं, प्रच्छन्न रोजगारी जिसे बोलते हैं, ठीक है।
बात करें लगभग 32 परसेंट जनसंख्या नगरों में निवास करती है। कितनी परसेंट जनसंख्या? 32 परसेंट। अब नगरों में निवास करने वाली जनसंख्या की विशेषता क्या आती है? ये क्या होते हैं? विकसित होते हैं, ठीक है। नगरों में, नगरों की विशेषता होती है कि रोजगार की संभावना होती है वहाँ पे, उद्योग धंधे वहाँ होते हैं, संसाधन की उपलब्धता होती है, स्वास्थ्य सुविधाएँ अच्छी होती हैं वहाँ पे, उच्च जीवन शैली होती है, रहन सहन अच्छा होता है, डिजिटलीकरण होता है नगरों में, शहरों में, वित्तीय समावेश होता है, ज्ञान विज्ञान के साधन उपलब्ध होते हैं, वहाँ पे विविधता पाई जाती है, जागरूकता होती है, परिवहन के साधन उपलब्ध होते हैं, शिक्षा में गुणवत्ता और विविधता होती है, ठीक है। शिक्षा में आपको क्वालिटी मिलेगी, ठीक है, और डाइवर्सिटी मिलेगी वहाँ पे, ठीक। अब वहीं इसके विपरीत हम जब गाँव की बात करते हैं तो इन सब चीज़ों की क्या होती है, विषमता पाई जाती है। गाँव में स्वास्थ्य सुविधाओं का अभाव होता है, शिक्षा की गुणवत्ता खराब होती है, परिवहन के साधन उपलब्ध नहीं होते हैं और स्वास्थ्य सुविधाएँ नहीं होती, उद्योग धंधे नहीं होते, संसाधनों की कमी होती है, टेक्नोलॉजी की कमी होती है, डिजिटलीकरण नहीं हुआ था गाँव में। और गाँव में, ठीक है, कम विकसित होने के कारण, ठीक, गाँव में जनसंख्या कितनी रहती है? अड़सठ परसेंट लगभग जनसंख्या गाँव में रहती है, ठीक है। अब इनकी गाँव की विशेषताएँ क्या होती हैं? परंपरावादी, रूढ़िवादिता, संस्कार, रीति रिवाज और अंधविश्वास होते हैं। और वहीं गाँव में परिवार जो होते हैं वो एकल ना होकर संयुक्त ज़्यादातर होते हैं और शहरों में एकल परिवार की अधिकता देखी जाती है। गाँव में संयुक्त परिवार की अधिकता देखी जाती है। एक दूसरे लोग दूसरे के लिए मदद करने के लिए आगे आते हैं, जबकि शहरों में ऐसा नहीं है, ठीक है। समावेश क्या होता है, ठीक है, समावेशन को समझिए, समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना, ठीक है। कोई भी सरकार के द्वारा क्रिया, ठीक किया जाता है, कोई भी योजना बनाई जाती है तो उस योजना का लाभ अंतिम समाज के पिछड़े वर्ग तक पहुंचे, इसके लिए समावेशन कहते हैं, ठीक है। समावेशन का अर्थ होता है समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना। शिक्षा समावेशन, शिक्षा का समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाना ही शिक्षा समावेशन होता है, ठीक है। हर एक व्यक्ति शिक्षित हो, शिक्षा का यही उद्देश्य होना चाहिए, इसीलिए शिक्षा समावेशन शब्द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा ये चीज़, ठीक। अब बात करते हैं ग्रामीण विकास, ठीक है। ग्रामीण विकास के लिए योजनाओं, संस्था एवं साधनों का समावेशी विकास जरूरी है, ठीक है। समावेशी, समावेशी विकास का मतलब है उनका अंतिम वर्ग तक, अंतिम वर्ग के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना बहुत ही जरूरी है, इसीलिए ग्रामीण विकास के लिए योजनाओं का बनाना जरूरी है, क्रियान्वयन करना।
ठीक, उद्देश्य क्या होना चाहिए? ठीक, उद्देश्य, ठीक है, उद्देश्य का निर्माण केंद्र करता है तथा उसका क्रियान्वयन राज्य करता है। ठीक, जैसे कि योजनाओं का निर्माण हमारे यहाँ केंद्र सरकार करती है और उसका क्रियान्वयन राज्य सरकार को करना पड़ता है। जैसे ग्रामीण रोजगार योजना, मनरेगा, यह योजनाएँ केंद्र की है, लेकिन इसका क्रियान्वयन कौन करता है? राज्य सरकार करवाता है। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग। उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग की बात करें तो उनकी शाखा की बात करें तो उनकी छह शाखाएँ हैं। कितनी शाखाएँ हैं? छह शाखाएँ हैं। माफ करना, उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग की जो शाखाएँ हैं वो पाँच हैं। ठीक है, कितनी शाखाएँ हैं? पाँच शाखाएँ हैं। राजस्व परिषद, चकबंदी आयुक्त, राहत आयुक्त, भूमि अध्यापति निदेशक, प्रमुख जिला गजेटियर। ठीक है, राजस्व परिषद, चकबंदी आयुक्त, राहत आयुक्त, भूमि अध्यापति निदेशक, प्रमुख जिला गजेटियर। ठीक है, तो कितने राजस्व विभाग की शाखाएँ हैं? पाँच हैं। राजस्व विभाग की शाखाएँ पाँच हैं। ठीक है, अब बात करते हैं राजस्व परिषद की स्थापना। तो राजस्व परिषद की स्थापना 1831 में, ठीक है, 1831 में कहाँ की गई थी? इलाहाबाद में की गई थी। ठीक है, अब ठीक है, 1831 में इलाहाबाद में की गई थी। ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ है? ठीक है, इसका जो मुख्यालय है प्रयागराज में है। कहाँ है मुख्यालय? प्रयागराज में है, जो कि वर्तमान में प्रयागराज इलाहाबाद में, ठीक है, वर्तमान में जो इसका नाम बदल दिया गया है प्रयागराज कर दिया गया है, इलाहाबाद में है। ठीक है, यह राजस्व न्याय न्यायालयों का शीर्ष न्यायालय है। ठीक है, जिस तरीके से सर्वोच्च न्यायालय होता है या उच्च न्यायालय होता है, ठीक है, अपीलीय न्यायालय के लिए, ठीक है, जैसे लोग, जनता लोग जाते हैं न्यायालय में, उच्च न्यायालय में या उच्चतम न्यायालय में, राज्य के उच्च न्यायालय में, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, उसी तरीके से राजस्व मामलों के लिए, कैसे मामलों के लिए? राजस्व के मामलों के लिए, ठीक है, शीर्ष न्यायालय यही है। इसका निर्णय सर्वोपरि होता है। इसके निर्णय को सभी सभी जो न्यायालय है, राजस्व न्यायालय है, ठीक, उसको मानना पड़ता है। ठीक है, तो उसका मुख्यालय कहाँ है? प्रयागराज में। ठीक है। ठीक है, राजस्व परिषद का स्थापना कहाँ हुई थी? प्रयागराज में हुई थी 1831 में। ठीक है, इसके निर्णय उच्च न्यायालय की भांति सभी राजस्व न्यायालयों पर बाध्यकारी है। ठीक है, जो यह राजस्व न्यायालय है, राजस्व उच्च न्यायालय है, ठीक है, उच्च न्यायालय के भांति ही सभी राजस्व न्यायालयों पर बाध्यकारी है। ठीक है, इसके निर्णय को सभी राजस्व न्यायालय को मानना पड़ेगा। स्वतंत्रता के बाद 1800 सॉरी स्वतंत्रता के बाद 1948 में इसका विभाजन कर दिया गया। किसका विभाजन कर दिया गया? इस राजस्व परिषद के विभाजन कर दिया गया। विभाजन में क्या किया गया?
विभाजन में ये किया गया कि इसके कार्यों का विभाजन किया गया। अठारह उन्नीस सौ अड़तालीस में, ठीक, इन्हें दो भाग में बांट दिया। प्रशासन प्रशासनिक कार्य जो है वो लखनऊ से और न्यायिक कार्य का जो क्षेत्र है वो प्रयागराज में रखा गया। तो जो प्रशासनिक कार्य है जो लखनऊ से देखा जाता था, भू अभिलेखों का रख रखाव, ठीक है, जो भू अभिलेखों का दस्तावेज़ है उसका रख रखाव कहाँ से होने लगा? लखनऊ से। भूमि के देख रेख, पैमाइश, वितरण तैयार करना, ठीक है, भू अभिलेखों का रख रखाव, भूमि की देख रेख, पैमाइश, वितरण तैयार करना, वो कहाँ से होने लगा? लखनऊ से। प्रशासनिक कार्य कहाँ से होने लगे? लखनऊ से। 1948 में इसका विभाजन हुआ। न्यायिक कार्य कहाँ से हो रहे थे? न्यायिक कार्य आपके जो हो रहे थे वो प्रयागराज से हो रहे थे। न्यायिक कार्य में क्या आता है आप इसको पहले देख लीजिए। न्यायिक कार्य में आपका जो आता है अपील करना, जितनी भी अपील राजस्व संबंधी मामलों का जितना भी अपील होगा वो कहाँ होगा? वो जो शीर्ष न्यायालय वो कहाँ है? प्रयागराज में है। न्यायिक अपील, निगरानी करना, मामलों की निगरानी करना, पुनर्लोकन करना, ठीक है, किसी बात विवाद को जो भी निर्णय आया है उस निर्णय को बदलकर, ठीक है, दूसरा निर्णय सुनाने का अधिकार इस राजस्व परिषद के जो न्यायिक कार्य है प्रयागराज में होता था, होता है, वहाँ पर उसके कार्य सौंपे गए। सभी राजस्व वादों का निपटारा करना, जितने भी वाद विवाद, जितने भी मामले, जितने भी केसेस थे उसका निपटारण करने का कार्य किसके पास था? ठीक है, न्यायिक प्रयागराज में, ठीक है, न्यायिक कार्य। अब बात करते हैं अधिकारी और उनके कार्य, ठीक, तो <clears throat> इस क्षेत्र में जो अधिकारी होते हैं सबसे बड़ा अधिकारी होता है जिला, जिला अधिकारी, उसके बाद आता है अपर जिला अधिकारी, उसके बाद आता है उप जिला अधिकारी, उसके बाद आता है तहसीलदार, उसके बाद आता है नायब तहसीलदार, उसके बाद आता है कानूनगो, उसके बाद आता है लेखपाल, उसके बाद आता है अमीन। ठीक, तो ये क्रम है। सबसे बड़ा अधिकारी होता है जिलाधिकारी, अपर जिलाधिकारी, उप जिलाधिकारी, तहसीलदार, ठीक है, उसके बाद फिर आता है नायब तहसीलदार, कानूनगो, लेखपाल और अमीन। और आपको तैयारी किसकी करनी है दोस्तों? आपको तैयारी करनी है लेखपाल की। ठीक है दोस्तों, तो भूलना नहीं है। और इनका कार्य क्या है? भूमि भूलेखों का रखरखाव करना, कृषि भूमि से संबंधित आंकड़ों को एकत्रित करना, ठीक है, भू अभिलेखों का रखरखाव करना, कृषि भूमि से संबंधित आंकड़ों को एकत्रित करना, आंकड़ों की गणना एवं प्रकाशन, ठीक है, आंकड़ों के गणना की गणना करना एवं उनका प्रकाशन करना, सरकार तक उन आंकड़ों को पहुंचाना, जिससे उस ग्रामीण क्षेत्र के लिए योजनाओं का क्रियान्वयन किया जा सके। कृषि एवं पशुपालन, पशुगणना, कृषि संबंधित योजनाओं का लाभ ग्रामीण क्षेत्रों तक पहुँचाया जाए जन जन तक पहुँचाया जाए। पशु गणना करना, बाढ़, सूखा, कमी, आपदा के समय सरकार के अंग के रूप में काम करना, बाढ़ और सूखा, ठीक है, कमी, आपदा के समय सरकार के अंग के रूप में काम करना, ठीक है। <clears throat> विभिन्न सरकारी योजनाओं एवं सेवाओं को लोगों तक पहुंचाना, ठीक है। जितनी भी सरकार की योजनाएँ हैं उनको क्या करना है, लोगों तक पहुँचाने का कार्य किसका होता था, इन अधिकारियों का काम है, ठीक है। भूमि संरक्षण, भूमि होने को भूमि पहुंचाना, ठीक है, भूमि की संरक्षण करना एवं जो भूमिहीन है, जो भूमिहीन किसान है उनको भूमि उपलब्ध कराने का कार्य, ठीक है, इनके अंतर्गत आता है। अब बात करते हैं आज के प्रश्नोत्तर पे, ठीक है। तो ये रहा टॉपिक, तो आप समझ गए होंगे कि आज के टॉपिक में मैं किस किस चीज़ पे बात किया हूँ, ग्राम क्या है, ठीक है, ग्राम का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ पे मिलता है, ऋग्वेद में मिलता है, तेरह बार ग्राम का, 170 बार विष का और <clears throat> जन का 275 बार, ठीक है। ग्राम की परिभाषा आप समझ सकते हैं, नगरों की तुलना में एक निश्चित छोटे भौगोलिक क्षेत्र में निवास करने वाली जनसंख्या का निवास स्थान को क्या कहते हैं, ग्राम करते हैं। और वहाँ की अधिकांश जनसंख्या कृषि, पशुपालन प्राथमिक कार्यों में लगी रहती है, ठीक है। राष्ट्र एवं राज्य दोनों संज्ञाएँ ऋग्वेद में नहीं मिलती है। फिर ग्रामीण समाज परिवार से मिलकर ग्राम बनता है, ग्राम ग्राम मिलते हैं तो ब्लॉक बनता है। तमाम चीज़ों पे डिस्कशन हो चुका है, ठीक है। और ग्रामीण क्षेत्रों में सत्तर परसेंट लगभग जनसंख्या निवास करती है, ठीक है। ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में विषमताएँ क्या होती हैं, संसाधनों और सुविधाओं की कैसे अंतर रहता है, उलट रहता है। शहरी में सब कुछ सुविधाएँ अनुकूल होती हैं, लेकिन गाँव में वो चीज़ें प्रतिकूल हो जाती हैं, सुविधाओं, शिक्षा की गुणवत्ता नहीं होती है, ठीक है। उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट था आपके लिए कि उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग की बात किया जाए तो इसका गठन कब किया गया, इनकी कितनी शाखाएँ हैं, और हमें राजस्व परिषद के बारे में पढ़ना था, ठीक। इसके साथ साथ हमने इसको भी बता दिया, ठीक है। ये सब क्वेश्चन आ सकते हैं। तो राजस्व परिषद की स्थापना अठारह सौ इकतीस में इलाहाबाद में की गई थी। 1948 में आज़ादी के बाद इसके दो भाग कर दिए गए। एक भाग प्रशासनिक कार्य जो था वो लखनऊ चला गया और न्यायिक कार्य प्रयागराज में ही रह गया। प्रशासनिक कार्यों में भू अभिलेखों का रख रखाव, भूमि देख रेख, पैमाइश, वितरण तैयार करना। पैमाइश का मतलब कि जो नाप नाप के तरीके होते हैं उसे पैमाइश बोलते हैं। भूमि का नाप, नाप को पैमाइश के द्वारा किया जाता है। न्यायिक कार्य इलाहाबाद में रह गए, प्रयागराज में ही रह गया। अधिकारियों को मैं बता दिया, जिलाधिकारी, अपर जिलाधिकारी, उप जिलाधिकारी, तहसीलदार, नायब तहसीलदार।
तो इन चीज़ों पे हम बात कर चुके हैं। अब प्रश्न आता है कि <clears throat> राजस्व विभाग की राजस्व शाखा के अंतर्गत निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? कौन सा विभाग सम्मिलित नहीं है? ठीक है, तो प्रश्न में है चकबंदी आयुक्त, ठीक है, चकबंदी आयुक्त, राहत आयुक्त, ठीक है, संपादक जिला गजेटियर, महालेखाकार संभाग। तो इसमें कौन सा भाग नहीं आता है? महालेखाकार संभाग। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद की स्थापना कब की गई? तो उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद की स्थापना कब की गई? 1831 में की गई। ग्राम संरचना की सापेक्ष सोपानिक इकाई के क्रम में निम्न में से किसका उल्लेख ऋग्वेद में नहीं है? ठीक है, तो ऋग्वेद में किसका उल्लेख नहीं है? राज्य का उद्देश्य नहीं, उल्लेख नहीं है। जन, विष और ग्राम का उल्लेख है उसमें। जन का 275 बार, विष का 170 बार और ग्राम का सत्रह, तेरह बार या सत्रह बार, सत्रह बार उल्लेख है। ठीक, अगला क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन हम देखते हैं। क्लीनेस्ट विलेज ऑफ इंडिया किसे, किस राज्य में स्थित है? तो cleanest village of India Meghalaya में स्थित है। राजस्व परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो राजस्व परिषद का मुख्यालय कहाँ पर है? इलाहाबाद में ही है। प्रशासनिक कार्य लखनऊ से देखा जाता है और न्यायिक कार्य कहाँ पे होता है? इलाहाबाद में ही होता है। और उसका जो मुख्यालय कहाँ है वो इलाहाबाद में ही है। क्वेश्चन नंबर छह की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर जब हम छह की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो बात करते हैं उत्तर प्रदेश मालगुजारी से संबंधित न्यायिक कार्यों की सबसे बड़ी संस्था राजस्व परिषद है। उच्च न्यायालय राज्य न्यायालयों के शीर्ष न्यायालय है। <clears throat> ठीक है, राजस्व परिषद के सदस्य की नियुक्ति राज्य सरकार करती है। राजस्व परिषद के न्यायिक कार्यों की अपीली पुनर्वलोकन और निगरानी करती है। ठीक है, <clears throat> राजस्व परिषद के न्यायिक कार्यों में, ठीक, अपीलीय पुनर्वलोकन और न्यायिक कार्य हैं, ये भी सही है। राजस्व परिषद के सदस्य की नियुक्ति राज्य सरकार करती है, ये भी सही है। ठीक है, उत्तर प्रदेश की मालगुजारी से संबंधित न्यायिक कार्यों की सबसे बड़ी संस्था राजस्व परिषद है, ये भी सही है। उच्च न्यायालय राज्य न्यायालयों की शीर्ष न्यायालय है, तो उच्च न्यायालय सिर्फ जनता के लिए है, उनके अपील के लिए है, बाकी न्यायिक न्यायिक न्यायालयों का जो शीर्ष है वो न्याय परिषद है, राजस्व परिषद है। ठीक है, तो ये कथन आपका गलत है।
ऑप्शन नंबर बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात की बात करते हैं कि भारत में भारत में कुल गांवों की संख्या कितनी है? तो भारत में कुल गांवों की संख्या कितनी है? लगभग छह लाख से अधिक। कितनी? छह लाख से अधिक है। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर हो जाएगा डी। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। ग्रामीण ग्रामीण संरचना के विभाजन को पी हेराल्ड महोदय ने, ग्रामीण संरचना के विभाजन को पी हेराल्ड महोदय ने जिन भागों में बांटा उनमें शामिल नहीं है। संक्रमणीय ग्राम, स्थायी ग्राम और अर्धस्थायी ग्राम, ये तो तीनों सम्मिलित है, ठीक है। संक्रमणित संक्रमणी और स्थायी अर्धस्थायी जो ग्राम है वो दोनों एक ही हैं और स्थायी ग्राम, ठीक है। मॉड्यूल विकसित ग्राम, तो ऑप्शन नंबर डी नहीं सम्मिलित है, ठीक है। मॉड्यूल विकसित ग्राम, तो आंसर हो जाएगा डी, मॉड्यूल विकसित ग्राम। अब क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं। समावेशन का अर्थ क्या होता है? आरक्षित वर्ग की सुविधा, जाति विषमता, नकदी संचरण। तो क्या होता है समावेशन को मैं बता चुका था पैसे, अंतिम व्यक्ति तक पहुंच, ठीक है, अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना, किसी भी कोई भी चीज हो वो समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना समावेशन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर दस को देखते हैं। भारत का पूर्ण पहला पूर्ण डिजिटल गांव कौन सा, किस राज्य में है? तो वो किस राज्य में है? गुजरात में है। तो दोस्तों ये रहे आज के टॉपिक से संबंधित जितने भी टॉपिक हमने पढ़ाए हैं उससे संबंधित क्वेश्चनों की हम क्वेश्चनों को भी देख लिया, टॉपिक को भी देख लिया। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आया होगा। तो सो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि मैं इसी तरीके से पूरा ग्रामीण विकास एवं परिवेश कंप्लीट कराऊंगा, हिंदी भी कंप्लीट कराऊंगा। तो मेरे साथ जुड़े रहिए। अभी मैं ग्रामीण विकास एवं परिवेश शुरू कराऊं, क्योंकि आप और चीज़ें पढ़ सकते हैं कहीं, अभी समय का थोड़ा सा अभाव है, इस वजह से मैं नहीं बता पा रहा हूँ। लेकिन मैं हिंदी, विश्वास रखिए, मैं हिंदी भी लाऊंगा आपके लिए, ग्रामीण विकास परिवेश ला ही रहा हूँ, साथ साथ जीएस में भी कंप्लीट कराऊंगा। तो थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन पहले जो जरूरी है वो चीज़ पढ़िए। ग्रामीण विकास परिवेश हर कोई नहीं पढ़ाने वाला है आपको, ना ही इतने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करेगा, ना ही आपको कोई बताएगा, ठीक है। तो सो प्लीज़ मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर दबाएं, अपने दोस्तों तक ये वीडियो जरूर शेयर करें। धन्यवाद।